वेल्कम टू मैं आचेंड हाउस वीवेर्स में हो अर्किटेक्ट शांतो नो आज का हाउस प्लान 31 फीट बाई 26 फीट टोटल 800 स्क्वार फीट का हाउस प्लान है 74 स्क्वार मिटर का हाउस प्लान है नेक्स्ट हम क्रेट करते हैं कालम कालम नमबर 1, 2, 3, 4 इस तरह हमें टोटल यहां पे 14 कालम का जरुत होगा कलम का साइज 10 इंच बाई 10 इंच सो वीवर्स आज देखेंगे 800 स्क्वार फीट के अंदर हमने एक बड़िया सा 3 बेडरूम हाउस प्लान हम वाल क्रेट करेंगे और आब हमने जो हमारा कलम है यह पूरा क्रेट कर लिया हूँ सो वीवर्स आप जलते हैं वाल क्रेट करते हैं लिंक टेल तक 7 फीट 6 इंच हाइट आउटर एन इंटरनल वाल 5 इंच थीक 125 इंच का है यह बेडरूम टू का वाल साथ में कमन टाइलेट और एक अटच टाइलेट यह तीसरा बेडरूम साथ में एक लार्ज हॉल दिया गया है और एक लार्ज कीचन फार्स फ्लोर जाने के लिए स्टेयर और एक पूजा रूम यह पूजा रूम है यह पूजा रूम है पूजा रूम बिल्कुल स्टेयर के नीचे से हम जाना होगा बिल्कुल करनार में दिया गया है और इहां पर हमने थ्री फ्लाइट स्ट्यार प्रॉवाइड किया हूं हम्म यहां पर ट्रू फ्लाइट दिखाया हूं और जो थार्ट फ्लाइट है मैंने आमीच रखा हों कि यहां पर हमें एक बड़िया सा एक स्पेस भी मिल जाएगा इस तरह हमें स्ट्यार बनाना होगा और साथ में हम स्ट्यार का डीटेल्स भी डिस्कस करेंगे यह हमारा फ्रांट वाल जो की लिविंग अरिया हॉल रूम है उसका और शाथ में हम चलेंगे इसका प्लिंथ हाइट अज के जो फ्लिंथ हाइट मैंने ग्राउंड लेवल से वान फीट उपर रखा हूं बिल्लिंग का में फ्लोर लेवल विवर्स अगर आप लोग को बिल्लिंग ब्लान बनाना है तो आप लोग साइज आपका बिल्लिंग का जो साइज है कॉमेंट कर शकते हैं यह हम देखेंगे जो हमारा में डोर होगा मिनिमाम जो साइज है 3 फीट 6 एंज बाइ 7 फीट और उसके उपर लिंग टेल नेक्स्ट हम एंटरंस के बाद बचेंगे लिविंग रूम या हॉल एरिया एक लार्ज हॉल एरिया हमें यहां पर देखने मिल जाएगा साथ में हम क्रियेट करेंगे इसका एक विंडो फ्रांट में जो होगा लिंग टेल लेविल 7 फीट और सील लेविल जो होगा यह डाई फीट है फ्लोर लेविल से और विंडो का जो डेप्थ होगा 4 फीट 6 इंच और चावडाई आप आपने हिसाब से रख सकते हैं सो अब चलेंगे इसका डाइमेंशन देखेंगे यहां से यह टोटल 14 फीट 9 इंच बाई 11 फीट काफी बड़ा है 800 स्कार फीट में काफी बड़ा है हमां एक लार्ज हल मिल रहा है पूजा रूम जो की हमारा यह पूजा रूम दिया गया है इसका जो डोर है स्ट्रियार का जो थार फ्लाइट होगा उसका नीचे से इंट्रेंस दिया गया है बिलकुल करनर में दिया गया है फूजा रूम को यहां पे हमने एक वेंडो भी प्रोवाइड कर सकते हैं वेंट और जिसका साइज सेवन फीट फोर इंच बाई थ्री फीट शेक्स इंच फूजा रूम नेक्स्ट हम डिसकेशन करेंगे स्ट्यार इस तरप स्ट्यार देना होगा श्ट्यार का जो लेंध है 2 फीट 6 इंच ट्रेड 9 इंच जो राईजर है यह 6 इंच बहुत ही कंपेटेबल स्ट्यार है हाइड बिल्कुल कंपेटेबल है अब चलेंगे कीचन यह हमारा कीचन है और साथ में कीचन स्लाब 31 इंच हाइड और 22 इंच वाइड यहां पर हमें एक वेंटिलेशन के लिए वेंडो प्रोबाइड करना है यह 30 इंच बाइ 30 इंच या 3 फीट बाइ 3 फीट का और साथ में हम इसका डाइमिंशन डिस्क्रेशन करेंगे इसका साइज 9 फीट 1 इंच वाइड 7 फीट 4 इंच काफी बड़ा कीचन है नेक्स्ट बेडरूम वान बेडरूम वान और हम देखेंगे इसका जो बेंटिलेशन है यह जो बेडरूम वान है यह हमारा मास्टर बेडरूम हम कह सकते हैं इसके साथ हम एटच्ट टॉइलेट दिया हूं टॉइलेट अन बाद एटच्ट किया हूं और एक यहां से वेडरू दे देंगे फोर फीट बाई फोर फीट 6 इंच और विवर्स अब चलेंगे इसका साइज 11 फीट चौड़ाई में और इस तरह मिल जाएगा टेन फीट नेक्स्ट एट टॉइलेट जो की मास्टर बेडरूम के साथ एटच्ट किया गया है एटच्ट टॉइलेट एंड बाद रूम यहां पर पीछे तरफ हमने एक मेंट रिलेशन दे देंगे दो फीट बाई दो फीट या देट फीट बाई थ्री फीट का और इसका साइज 7 फीट 4 इंच बाई 4 फीट नेक्स्ट बेडरूम 2 करना वाला बेडरूम है यह बेडरूम 2 यहां पर हमने दो विंडो प्रोवाइट करेंगे क्रोस विंटिलेशन के लिए इस साइट और इस साइट और साथ में बेडरूम का साइज 11 फीट बाई 10 फीट नेक्स्ट हम देखेंगे दोनों बेडरूम के बीच में एक कॉमन टॉयलेट और बाद रूम एक विंटिलेशन प्रोवाइट कर देंगे बीच ओ बीच में सेंटर में और जो विंटिलेटर का साइज होगा 1 फीट 6 इंच बाई 3 फीट कॉमन टॉयलेट का साइज 4 फीट 4 इंच बाई 7 फीट नेक्स्ट तीसरा बेडरूम बेडरूम नमबर 3 फ्रांट में दिया गया है पहले दो विंटिलेशन हमें पुवाइट करना है तो विवर्स आज का जो हाउस प्लान अब लोग को कैसा लगा थोड़ा सा कमेंट करके जुरूर बताए अगर अच्छ लगा तो लाइक कर दीजिए साथ में दूसरे के साथ सेयर भी कर दीजिए साथ हो सके कि उसका यह हाउस प्लान बहुत काम पर आ जाए और शाहत में सब्सक्राइब भी कर लिजिए तीसरा बेडरूम का जो साइज है यह 10 फीट बाई 11 फीट फाइव इंच शो फ्यूवर्स हम चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में